नमस्कार दोस्तों आज हम जानेंगे स्टीम बॉयलर को उसे करने के तरीके के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं और वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए सबसे पहले सुरक्षा स्टीम बॉयलर चलाने से पहले सुनिश्चित करें कि आप और आपकी टीम सभी सुरक्षा प्रोटोकॉल और प्रक्रियाओं से परिचित हैं उच्च दबाव वाली भाब के साथ काम करते समय सुरक्षा सर्वो परी है प्री स्टार्ट अप निरीक्षण क्षती, रिसाव या जंग के किसी भी द्रिश्य संकेत के लिए बॉयलर की जाँच करें यह सुनिश्चित करने के लिए दबाव राहत, वाल्व और सुरक्षा उपकरणों का निरीक्षण करें कि वे अच्छे कार्यक्रम में है सत्यापित करें कि बॉयलर में पानी का स्तर पर्याप्त है कम जल स्तर खतरनाक हो सकता है और इस पर तुरंत ध्यान दिया जाना चाहिए स्टार्ट अप प्रक्रिया, मुख्य भाप, वाल्व और इंधन आपूर्टी वाल्व खोले बॉयलर के प्रकार और इंधन स्रोत के आधार पर सटीक प्रक्रिया भिन्न हो सकती है निर्माता के निर्देशों का पालन करें बॉयलर के इगनिशन सिस्टम को सक्रिय करें इसमें boiler के प्रकार के आधार पर electric igniter या pilot light शामिल हो सकती है Monitor boiler operation एक बार जब boiler चालू हो जाए तो उसके संचालन की बारीकी से निगरानी करें दबाव गेज, तापमान संकेतक और किसी भी असामान्य आवाज या कमपन पर ध्यान दे वांचित भाप दबाव और तापमान बनाए रखने के लिए बर्नर नियंत्रन समायोजित करें इसके लिए इंधन आपूर्ती और वायू सेवन को विनियमित करने की आवश्यक्ता हो सकती है स्केल बिल्ड अप और जंग को रोकने के लिए बॉयलर के भीतर उचित पानी की गुणवत्ता बनाए रखें निर्माता द्वारा दिये गए जल उपचार दिशा निर्देशों का पालन करें बॉयलर फीड पानी बॉयलर को फीड वाटर की निरंतर आपूर्ती सुनिश्चित करें इसे स्वचालित फीड वाटर प्रणाली या मैन्यूल निग्रानी और समायोजन के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है ब्लोडाउन प्रक्रिया अशुद्यों को दूर करने और तलचट के निर्मान को रोकने के लिए समय समय पर बॉयलर को ब्लोडाउन करें नियमित ब्लोडाउन शेड्यूल का पालन करें शटडाउन प्रक्रिया बॉइलर को बंद करते समय दहन प्रक्रिया को रोकने के लिए पहले इंधन आपूर्ती वॉल्व को बंद करे मुख्य भाप वॉल्व को बंद करके धीरे धीरे भाप का दबाव कम करे कोई भी रख रखाव या निरीक्षन कार्य करने से पहले बॉयलर को ठंडा होने दे रख रखाव और निरीक्षन बॉयलर की दीर्ग कालिक विश्वसनीयता और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए नियमित रूप से रख रखाव और निरीक्षण का समय निर्धारित करें इसमें सफाई, दबाव राहत वालवों का निरीक्षण और किसी भी समस्या का तुरंत समाधान करना शामिल है आपात कालीन रोक, आपात कालीन स्थिती में, आपात कालीन शटडाउन प्रक्रियाओं के अनुसार बॉयलर को तुरंत बंद कर दें सुरक्षा हमेशा सर्वोच प्राथमिकता होनी चाहिए रिकॉर्ड रखना, दबाव, तापमान, इंधन की खपत, रख रखाव गतिविधियों और सुरक्षा जांच सहित, बॉयलर संचालन का विस्तृत रिकॉर्ड बनाए रखें विनियमों का अनुपालन सुनिश्चित करें कि आपके स्टीम बॉयलर का संचालन, सुरक्षा कोट और उत्सर्जन मानकों सहित